Select ने VIU की पॉपुलर सीरीज की अनाउंसमेंट कर दी है। जी हाँ दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे VIU की पॉपुलर वेब सीरीज जो कि voot Select पर आने वाली है, love lust and confusion के बारे में डिस्कस करेंगे, उसकी सारी अपडेट्स को लेकर। तो बात करेंगे हम उसकी story, star cast, release date और ट्रेलर के बारे में। Love lust and confusion के सारे सीजन्स और एपिसोड अब voot Select पर देखने को हमें मिल जाएंगे। Love lust and confusion जो कि कॉमेडी एंड लव बेस्ड होने वाली है, उसे डायरेक्ट किया है विक्टर मुखर्जी ने और उसे प्रोड्यूस किया है नेहा आनंद, मैंगो पीपल इंडिया ने। आगे हम बात करेंगे उसकी स्टोरी की। प्रमुख पात्र पत्रकार पोरमा सरकार कोलकाता से मुंबई आती है। वह बचपन के प्यार रोहन से जुड़ा हुआ है जो 14 महीने के लिए सैन फ्रांसिस्को चला गया। पोरमा के लोग नए युग के माता पिता का प्रतिनिधित्व करते हैं जो अपनी बेटी को उनके साथ ड्रिंक साझा करने के मना करते हैं। जैसा कि शीर्षक से पता चलता है, वह उलझन में है जो सही या गलत है। सलाह रूपी और सबसे अच्छी दोस्त मोमो उसे देती है कि अगर वही किसी को पसंद करती है तो उसके लिए जाना नया मंत्र है। वह मोमो के अलावा मुंबई में सभी से अपनी सगाई की स्थिति को छुपाए रखती है, मुख्यतः क्योंकि वह नए अनुभवों को आजमाना चाहती है जिसे वह अपनी डायरी में नोट करती है। वह रोहन को भी समय नहीं देती। दूसरी तरफ हमारे पास दाढ़ी वाले ढोलक या जोनी, जिन्होंने उनकी लड़की रचना के डंप किया था। फिर वह वॉशरूम में चेतना के साथ मेकअप करने लगती है, एक लड़की जिसके साथ उसके दोस्त ने उसे ऑनलाइन डेटिंग साइट पर बुलाया था। वह तब एक पार्टी में पोरमा से मिलता है। उत्तरार्ध में पता चलता है कि शाकाहारी आदमी जीनत वह साक्षात्कार के लिए गया था और साथ ही साथ सो रहा था। क्या इसके बचा जा सकता है? वह दृश्य जहां पोरमा और जोनी बात करते थे विचित्र था लेकिन मजेदार था। वह एक अच्छी डूडलर भी है। पोरमा ने जोनी के बैंड गायक निकिता के साथ समलैंगिक और तीन तरफा कोशिश भी की, जो दोनों तरफ से खुलेआम घूमता है। जब वह पूछता है कि तीन रास्ता प्रकरण मजेदार था, मैं कौन चुंबन करना चाहिए। आज ही शहर महिला अपनी कामुकता पर गर्व करती है और पुरुषों के साझेदार के रूप में संबंध खेल खेलने के लिए तैयार है। पुलिस के साथ मुठभेड़ के बाद वह जॉनी के साथ सोती है। बोंग्स का कोई भी उल्लेख उनकी बौद्धिक तस्करी के उल्लेख के बिना अधूरा है। तो यहाँ जॉनी अपने हाई फाई अंग्रेजी और परिष्कृत स्वाद को इंगित करता है। जॉनी ने रत्ना के नए रिश्ते को तोड़ने की साजिश रची। वह उसका सामना करने के लिए आता है और हाँ, वे फिर से बाहर निकलते हैं। हमारे टीवी शो की तुलना में वेब सीरीज पर बहुत अधिक सेक्स होता है, जहां विवाहित जोड़े भी अपने शादी में नहीं आते हैं। गौरव चोपड़ा को दर्ज करें क्योंकि एक और आदमी पोरमा साक्षात्कार करने वाला है। जॉनी और रचना के भागने पर ठोकर खाने के बाद यह अनुमान हैं अनुमान लगाने के लिए कि वह उसके साथ भी सोता है। कोई भी पुरस्कार नहीं। तारा बोर्मा के रूप में अच्छा काम कर रही है। इस सराहनीय भूमिका निभाना आसान नहीं है। आशा है कि बाद में एपिसोड उसके कार्यों का कारण बना, जब उसके माता पिता और मंगेतर को उसके व्यवहार के बारे में पता चला। वेब के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि हम वास्तविक हो सकते हैं, तो फ्री बेड हॉपिंग के अलावा जो होता है उन्हें फ्लिप साइड भी दिखाना चाहिए, जो सुंदर नहीं, खासकर देसी महिलाओं के लिए। पुरुष प्लेबॉय टैग के साथ भाग जाते हैं, जबकि महिलाओं को ढीला कर दिया जाता है। रजत एक ऐसे आदमी के रूप में एक अच्छा काम कर रहा है जो मजे करना चाहता है, फिर भी अपने पूर्व के लिए पाइंस करता है। वह अपने ब्रेकअप से प्रभावित नहीं होने का दावा करता है, लेकिन वह है। गौरव चोपड़ा एक ईमानदार सोच वाले चरित्र के रूप में सामने आते हैं। हम सभी को यूडी के रूप में एक बॉस के बारे में रूप में अच्छा लगेगा जो देर से आने का मन नहीं करता है और एक टोपी की बूंदी पर छूट देता है। वह यह भी मन नहीं करता है कि आप पोस्ट क्या करते हैं या काम से पहले, यहाँ तक कि जब इसमें क्लाइंट शामिल होते हैं। पोरमा जानता है कि आनंद के साथ व्यापार कैसे मिलाया जाए। निष्पक्ष होना स्क्रीन प्ले असिस्ट नहीं है, स्वाद रोज होता है। और जो हमें सबसे अच्छा लगता है वह यह है कि अभिनय स्वाभाविक है, कुछ भी मजबूर नहीं लगता। शूटिंग स्टाइल काफ़ी क्लासी है। इसके अलावा सभी कलाकारों ने एक शैली भागफल डाला जो आंखें को भाता है। हम में अधिकांश आसानी से कुछ नहीं या अन्य पात्रों के साथ पहचान कर सकते हैं। यह कहने के बाद हमारा एकमात्र मुद्दा यह है कि क्या भारतीय महिलाओं को भी पुरुषों जैसा बनना चाहिए? यदि हाँ, तो नैतिक श्रेष्ठता कहाँ होगी? कुल मिला love lust and confusion आज के युवाओं के सिर में भ्रम, प्यार और वासना को लेकर भ्रम की स्थिति को दर्शाने के एक अच्छा प्रयास है। आगे हम बात करेंगे उसकी स्टार कास्ट की। इसमें हमें तारा एलिसा जो कि पोरमा सरकार के रूप में नजर आएंगी, rajat barmecha हमें जोनी के रूप में नजर आएंगे, अंकित बथना हमें रोहन के रूप में नजर आएंगे, मियान चेंग हमें युदी के रूप में नजर आएंगे, मेघना कौशिक हमें निकिता के रूप में नजर आएंगी, मोहिनी शिम्मी हमें मौली के रूप में नजर आएंगी, गौरव चोपड़ा हमें राहिल के रूप में नजर आएंगे, जतिन दुआला हमें कुणाल के रूप में नजर आएंगे, शिव पंडित हमें अबीर के रोल के में नजर आएंगे और स्वाति वात्सा हमें पीबी के रोल में नजर आएंगे। आगे हम बात करेंगे उसकी रिलीज डेट की। तो दोस्तों ये हमें 22 Apr को voot Select पे देखने को मिल जाएगी। तो please like, share and subscribe my channel, press the bell icon for more updates. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।